कि अब आपने में आपनाया था और फिर मार्च में मार्केट में लॉव बना था उसे 44 ट्रेडिंग डेज लगे थे मार्केट में नीचे आने में और फिर मार्च लो से अब तक मार्केट को 48 ट्रीडिंग डेज लगा है बाउंस बैक होते होते तो यह जो रैली है वो 35 परसंट रैली हमने देखी नीचले स्तरों से और अभी भी हम 24 परसंट दूर है अपने आल टाइम हाई से यूएस मार्केट अगर आप देखते हैं तो यूएस मार्केट नास्डेक तो आल टाइम हाई के आसपास आ चुका है और डाव जोन्स 6 परसंट अभी भी दूर है अपने आल टाइम हाई से यूएस मार्केट में 11 परसंट ऑफ जीडीपी का स्टिमिलेस का जो इफेक्ट है व लिए हमने मार्केट यूएस मार्केट में काफी 21 परसंट ऑफ जीडीपी का स्टिमिलेस वहां की गवर्मेंट ने दिया है और जो वहां के जो इंडाइस है वह भी 52 हाई के आसपास वापस पहुंच शुके हैं और ऐसे कई सारे देश है यूरोपियन जहां पे मार्केट मे है काफी अच्छी से बाउंस बैक हमने देखी है और वहां का जो स्टिमिलेस है वह 5-6 परसंट ऑफ जीडीपी तो ऐसे हर एक देशों ने अलग-अलग प्रकार के स्टिमिलेस दिये हैं और उस उस हिसाब से मार्केट में बाउंस बैक हमने दिखा है जहां पे स्टिमिलेस क कम है 3.5 परसंट ऑफ जीडीपी इसलिए हम अभी भी 24 परसंट दूह है अपने आल टाइम हाइस से और भारत के जो फेक्टर्स है माइगरंट लेबर के इस्यू फिर डिमांड रिवाइवल और जो स्ट्रिक लोगडाउन है यह सारे के सारे फेक्टर्स मार्केट अभी भी जो डिसकाउंट नहीं कर रहा है वो अब धिरे-धिरे डिसकाउंट करना शुरू करेगा क्योंकि अब तक तो हम देखा देखी कर रहे हैं अगर यूएस मार्केट या फॉरेंड मार्केट उपर है तो हम भी उपर जा रहे थे मगर अब समय आ गया है कि हम डीकपल करेंगे और भारत की जो ग्राउंड लेवल रियालिटी जे उसके अनुसार अब मार्केट आगे रिस्पॉंड करता दिखता है मार्केट में बुलिशनेस ऐसे देखे तो वापस थोड़ी बहुत ऐसे काफी आज आ भी चुकी है छे स्टॉक्स हमने एफ और बैंड में देखे हैं इसक में वॉल्यूम में पचास से साथ तका की बढ़ोतरी हुई है कैश मार्केट में जो आप अगर में से में के लोज के कंपेरिजन आप करते हैं तो सबसे बड़ा जो फेक्टर है ध्यान देने लाइक वो यह है कि डॉमेस्टिक इंस्टिटूशन ज्यादा तर पार्टिसिप करेंशन अभी तक किया नहीं है उन्होंने जो माल खरीदा है वो या तो ब्लॉक डिल में खरीदा है या QIP में खरीदा है भारती टेलीकॉम या QIP कोटक महिंद्रा के या HDFC लाइफ के या रेलायंस के राइट इस्वें तो इस प्रकार का उनका पैसा अच्छी अच्छी बडी चुनिंदा कमपनी उसने किया है मगर सेकंडरी मार्केयर से उन्होंने बड़ी खरीदारी नहीं कियी है तो यह पक्रेजारी हुई यह यह में इसमेह मैं हुम इसे कहते है और इस प्रकार से मार्केट में एक second wave of selling वापस आ सकता है तो हर एक देश की मैक्रो परिस्थिती अलग है dynamics अलग है हमें follow नहीं करना चाहिए हमें भारत पे concentration करना चाहिए और वहां की जो ground level reality है उसे ध्यान में रखके market में trade या invest करना चाहिए currently पैसा इन्वेस्थ नहीं करना चाहिए क्योंकि market में already 35% की rally आ चुकी है market में deeper correction की रा देखनी चाहिए तभी investor को पैसा लगाना चाहिए और trader sell on every rise की strategy रहनी चाहिए मार्केट में possible है कि 10,300 या at best 10,500 तक market जा सकता है मगर यह intermediate top market का बना हुआ है या बनने की तैयार ही है तो यह fag end है इस rally का तो traders sell on weakness की strategy रहनी चाहिए और ICICI bank में weekly high का stop loss रखके उसे short किया जा सकता है लार्सन में भी weekly इस week का high रखके लार्सन में भी short position ली जा सकती है और buying ना करे खासकर investment point of view और market में आपको और भी अच्छे मौके मिलेंगे अगर आपके कोई सवाल है तो हमें लिख बेजिए हम उसका जरूर उतर देंगे झाल